अगर बालों पे इसे लगा लिया तो बालों की लंबाई इतनी तेजी से बढ़ेगी कि आप खोट लेकर हरान रह जाएंगे और दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें क्योंकि हम बहुती महनत करके वीडियो बनाते हैं और साथी साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक यू वैलकम दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे योगियव चैनल नुस्खा टीवी पे दोस्तो आज काई वीडियो आपके लिए खास होने वाला है अगर आप भी चाहते हैं अपने बालों को बहुती तीज़े से लंबा करना बिना टाइम गोय है आज कई वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने वी तक हमारे शेलन नुस्खा टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब करें साथी साथ बाजू की बैल एकिन पर क्लिक करें लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए यहां जो हम सबसे पहले इस्तमाल करने वाले हैं दोस्तों वह है शेंपू दोस्तों आपको इसा भी शेंपू को इस्तमाल कर सकते हैं हम यहाँ इस्तमाल कर रहे हैं क्लिनिक प्लस मैं यह नहीं बोर रहा कि आपको इस्तमाल करना है आप यहाँ कोई से भी शेंपू जो आप रोजान अपने बालों पे इस्तमाल करते हैं वही शेंपू आपको यहां इस्तमाल में लेना है आपको यह पूरा पाउच यहां फाड़के डाल देना है कुछ इस तरीके से देखिए कुछ इस तरीके से दोस्तो यहां जो हम दूसरी चीज़ इस्तमाल करने वाले हैं वो बहुत ही जादा खास है और दोस्तो इस नुस्खे में आपको इसकीप नहीं करना है ये है दोस्तो प्याज का रस दोस्तो हम प्याज का रस का इस्तमाल कर रहे हैं प्याज का जो रस होता है आपको ये एक काट लेना है मतलब एक बड़ा साइज का प्यास आपको काट कर उसे अच्छी तरीके से किस लेना है उसका रस आपको इस तरीके से निकाल लेना है और इस पूरे रस को आपको यहाँ पर डाल देना है कुछ इस तरीके से देखे और दोस्तों हम यहाँ जो तीसरी चीज के इस्तमाल करने व में बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है तो आपको यहां पर इसका इस्तमाल करना है अगर दोस्तों आपके पास यह नहीं है तो आप नैचुरल वाला जो उगता है दोस्तों जो पौधा रहता है उसका आप जेल को ले सकते हैं आपको यहां पर एक चमच लेना है और दोस्तो यहां जो हम लाश्ट और अंतिम चीज इस्तमाल करने वाले हैं वो है दोस्तो शक्कर दोस्तों आपको शक्कर कर इस्तमाल करना है शक्कर जो होता है दोस्तों हमारे बालों को पूशन देता है और बालों को लंबा करने में बहुत ही ज्यादा कारगर होता है और दोस्तों जो कुछ इस तरीके से देखे देखे दोस्तो ये नुस्खा बनके बिल्कुत तयार हो गया है अब आपको इसे यूज कैसे करना है वो बताता हूं दोस्तो आपके जो बाल है आपको अपने सिर से लेकर पूरे उपर तक आपको इसे अच्छी तरीके से लगाना है दोस्तो आप इ से थोड़ा ज़्यादा बनाना है उपने पूरे बालों कि अच्छी तरीके सा लगाना है और दोस्तो लगा कर आपको से चोड़ देना है और दोस बताता हूं कि इसका पांच मिनट पहले इस नुस्खे को लगा लीजे और अपने बालों पे ऐसी रहन दीजे दोस्तों ये बालों पे आपका वर्क करेगा आपके बालों की लंबाई बढ़ाएगा और दोस्तों बालों में जो परिशानी होगे उसको ये दूर करेगा रोजाना अगर आप इसका इस्तमाल कर लेते हैं तो आपके बालों की लंबाई बहुत ही चीजे से बढ़ने लगीगी और दोस्तों मैं आपको दावा देता हूँ कि अगर आप इसका इस्तमाल एक महीने तक लगातार करते हैं तो आपके बालों की लंबाई बहुत ही तीजी से बढ़ेगी और दोस्तो याद रखना है आपको कि आप इसका इस्तमाल एक हपते में तीन बार ही करेंगे आपको इसा भी तीन दिल ले लिजे और हपते में सिर्फ आपको तीन दिल इसे इस्तमाल करना है एक महीने तक लगातार इस्तमाल करें देखें दोस्तों कि आपके बालों की लंबाई बहुत ही तीजी से बढ़ेगी तो दोस्तों वीडियो देखे लिए के लिए धन्यवाद मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार के कोई ने नुस्क्रोटिप्स के साथ तब तक लिए नमस्कार